अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आइए आज आपके लिए हमने बहुत ही बेहतरीन खूबसूरत सा एक आइडिया लाए हैं जिसमें आपका दिल खुश हो जाएगा सुनकर, क्योंकि इसमें एक रुपया लागत लगाने की ज़रूरत नहीं है। ज़ीरो इन्वेस्टमेंट आइडिया है। सिर्फ इतना है कि आपको थोड़ी मेहनत करना है। वो किस तरीके से करना है कि आज जो है ना आप देख रहे होंगे कि इलाके बढ़ रहे हैं, शहर बढ़ रहे हैं, गांव बढ़ रहे हैं, हर जगह बिल्डिंगों के काम हो रहे हैं, हर हर जगह जो है ना हर कोई जो है ना मकान बना रहा है, घर बना रहा है कंक्रीट का, कोई दुकानें बना रहा है, कोई मॉल बना रहा है, कुछ ना कुछ हर जगह बनाना शुरू है। तो इसके अंदर सबसे ज़्यादा जो इस्तेमाल होने वाली चीज़ है वो ईंट है, उसमें जो है ना रेती है, उसके अंदर जो है गिट्टी है, क्योंकि कैसा है तीनों चीज़ें इतनी ज़रूरी है कि इसके सिवा बनने वाला नहीं है। सीमेंट भी है लेकिन इसकी अपनी ज़रूरत नहीं है। ये तीन चीज़ों को ही अपने को जो है ना पकड़ के चलना है। इसका बहुत ही अच्छा बिजनेस आइडिया बताता हूँ मैं आपको। जैसा कि समझ लीजिए आपको सबसे पहले जो है तो ये गिट्टी का जो कारखाना जहाँ पे रहता है उसके मालक से आपको बात करना है कि हम आपका जो है ना माल बेचेंगे हमारे थ्रू, कि आपने जो है ना मुझे एक हज़ार रुपये बड़े ट्रक पे देना है। जैसा कि समझ लीजिए एक बड़े ट्रक में तीन ब्रास चार ब्रास गिट्टी का माल बैठता है और छोटे ट्रैक्टर के अंदर एक ब्रास माल बैठता है, तो उसके पाँच सौ रुपये आपने कमीशन लेना है। तो इस तरीके से उससे बात करके आए तो फिर जो है ईंट वाले भट्टी से वाले से मिल ले जो ईंट का माल बनाता है, ईंट का कारखाना चलाता है। तो भाई हम बड़े जो पाँच हज़ार ईंटा एक बड़े ट्रक में बैठती है, तो उससे आप जो है ना बात कर ले क्लियर कट कि आप मुझे एक हज़ार रुपये जो है ना कमीशन दे, जिसका माल अच्छा हो उसके पास में ही जाए, एक हज़ार रुपये कमीशन दे। और एक ट्रैक्टर के अंदर दो हज़ार जो है ना ईंटें बैठती है, तो आप उससे पाँच सौ रुपये कमीशन ले। तो अब तीसरी जो चीज़ रही वो है रेती। अब रेती भी जो है ना एक बड़े ट्रक के अंदर पाँच ब्रास माल बैठता है, तो उससे भी आप बात कर ले उसके ठेकेदार से, उसके मालक से, रेती वाले के, कि भाई आ, मैं आ, मेरे थ्रू आपका माल बेचूंगा तो आप जो है ना मुझे एक हज़ार रुपये पर गाड़ी पर कमीशन चाहिए। अगर एक ट्रैक्टर है तो उस पर पाँच सौ चाहिए ना, एक ट्रक अगर मैं बेचूँ पाँच बरास का तो मुझे हज़ार रुपये चाहिए। तो इस तरीके से आप ये तीनों कारखानों वाले से बात कर ले। तो इस तरीके से कैसा है, आप आज इसकी डिमांड बहुत है। ये बिजनेस बारह महीने चलने वाला बिजनेस है, क्योंकि कैसा है कि हर जगह कहीं ना कोई काम शुरू है, कहीं नहीं कहीं कहीं ना कहीं जो है ना बिल्डिंगों का काम शुरू है, फ्लैट बनाना शुरू है, दुकानें बनाना शुरू है, कहीं ना कोई मॉल बनाना शुरू है, हर जगह कहीं ना कोई कुछ ना कुछ काम शुरू है। तो ये बहुत ही अच्छा बिजनेस है। लेकिन ये बिजनेस ये सबसे पहले तो आपको ये सबसे कांटेक्ट कर लेना होगा। कांटेक्ट करने के बाद में अगर आपके पास में दुकान है अगर समझ लो चौक पर नहीं है, रोड रोड टच दूर भी है गांव से तो भी चलेगा, क्योंकि कैसा है ये ऐसे जो हार्डवेयर के जो हार्ड काम होते हैं ये ज़्यादातर जो है ना गांव के बाहर ही दुकानें होती है, इससे ज़्यादा जगह चाहिए। लेकिन इधर आपको सिर्फ छोटा सा एक ऑफिस बनाना है, आपको माल नहीं रखना है, आपको सिर्फ छोटा सा एक ऑफिस बनाना है। उसके अंदर जो है आपको गिट्टी के सैंपल रखना पड़ेगा, आधे इंची, पौन इंची, एक इंची, जो माल ज़्यादा बिकता है उसका जो है ना आपको सैंपल रखना पड़ेगा, रेती का सैंपल रखना पड़ेगा और ईंट का सैंपल रखना पड़ेगा। ईंट जो है एक वो मट्टी की ईंट बनती है, एक कंक्रीट ईंट बनती है, तो कंक्रीट ईंट वाले के पास से भी आप जाके जो है ना बात कर सकते हैं। जिस तरीके से समझ लीजिए कि आप एक ट्रक पे मुझे हज़ार रुपये दीजिए, तो इस तरीके से कैसा है उसका, उसको तो माल बेचना है, अगर आपको हज़ार रुपये भी कमीशन देता है उसके मुनाफे में से तो भी आप उसका माल बहुत बिकेगा, तो आपको भी पुर जाएगा। तो उसका भी एक सैंपल रख ले आपके पास में। तो ऐसे ही तीन चार आइटम आपके पास में है सैंपल के तौर पर, और सामने बैनर लगा दे, और बैनर लगाने के बाद में जो है जहाँ जहाँ बिल्डिंगें बन रही है, जहाँ मकान बन रहे हैं, घर बन रही है, दुकान बन रही है, मॉल बन रहे हैं, तो वहाँ वहाँ जहाँ के जो है ना वो ठेकेदारों को, वो मकान मालिक को, वो दुकान मालिक को, वो सबको जो है ना जहाँ जहाँ जो बना रहे हैं, कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, उन सबको जो है ना आप विजिटिंग कार्ड दे दें और कहिए कि हमारे पास में गिट्टी भी अवेलेबल है, रेती अवेलेबल है, हमारे पास ईंट अवेलेबल है, हमारे पास में कंक्रीट ईंट अवेलेबल है। तो इस तरीके से कैसा है, अगर आप स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट में जो है ना करने में जो है तकलीफ़ है, क्योंकि कैसा है कोई भी काम नया आप शुरू करेंगे तो आपको तकलीफ़ होंगी, आपको जो है ना जो है ना स्टार्ट करने के लिए सब्र करना पड़ेगा, क्योंकि कैसा एकदम से इतना माल नहीं बिकेगा, धीरे धीरे। और आपके उसमें क्वालिटी अगर अच्छी रहेंगी, ईंट की क्वालिटी अच्छी रहेंगी, आपके उसमें गिट्टी की क्वालिटी अच्छी रहेंगी, आपके पास में रेती की क्वालिटी अच्छी रहेंगी, बारीक बिल्कुल, और कंक्रीट ईंट की भी जो है ना अच्छी रहेंगी आपके पास में क्वालिटी, तो कैसा है आपके कस्टमर बढ़ेंगे और आपके कस्टमर जो है ना ज़्यादा डिमांड करेंगे माल की। आप खुद देखते हैं कि एक घर बनाने के लिए कितनी जो है ना रेती चाहिए, कितनी ईंटें चाहिए, कितने हज़ारों लाखों ईंटें चाहिए, कितनी जो है ना गिट्टी ट्रक चाहिए, कितनी जो है ना कंक्रीट ईंट चाहिए। तो आप समझ लीजिए कि रोज़ का आपने सिर्फ स्टार्टिंग में अगर एक ट्रक ईंट का भी बेचे और एक जो है ना रेती का ट्रक बेचे और एक जो है अपने गिट्टी का ट्रक बेचे, तो आप समझ लीजिए आप एक एक ट्रक पर हज़ार हज़ार रुपये कमीशन ले रहे हैं, एक हज़ार रुपये। तो तीन हज़ार रुपये अगर तीन गाड़ियाँ भी रोज़ की अगर आप कस्टमर को देते हैं, माल बेचते हैं आपके थ्रू, तो तीन हज़ार रुपये रोज़ होता है। तो तीन हज़ार रुपये कैलकुलेशन कर लीजिए महीने का कि ये नब्बे हज़ार रुपये महीना होता है। तो नब्बे हज़ार रुपये महीना बहुत बड़ी रकम है माशाल्लाह, और आपको कुछ लागत लगाने की नहीं है। जैसा कि समझ लीजिए ना आपको माल खरीदी करना है, ना ये करना है, ना ही आपको जो ना कोई इन्वेस्टमेंट करना है। ज़ीरो इन्वेस्टमेंट बिजनेस है। सिर्फ इतना है कि जो बड़े बड़े कारखाने वाले, ईंट वाले हैं, रेती वाले हैं और जो है अपने गिट्टी वाले कारखाने वाले, इनसे बात करना है और इनको कहना है कि मुझे पर ट्रक पे एक हज़ार रुपये चाहिए और छोटे ट्रैक्टर पे पाँच सौ रुपये चाहिए। इस तरीके से अगर आप बात कर लेते हैं इस तरीके से जो है ना वो, क्योंकि हर किसी को जो है ना ज़रूरत होती है कि मेरा माल जल्दी बिके। ईंट वाला चाहता है मेरा माल जल्दी बिके, गिट्टी वाला चाहता है मेरा माल जल्दी बिके, आ, क्या बोलते हैं ये रेती वाला चाहता है मुझे मेरा माल जल्दी बिके। तो इस तरीके से अगर आप जो है ना काम करते हैं तो उसका माल का सप्लाई भी बढ़ जाएगा ये कारखानों वालों का, तो उसका भी फ़ायदा है और आपका भी फ़ायदा है। तो इस तरीके से बहुत ही आसान है। सिर्फ इतना है कि कोई भी काम के लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा, दिल लगन से काम करना पड़ेगा, आपको क्वालिटी अच्छी देना पड़ेगा। और सिर्फ इतना है कि जब आप किसी ए, किसी की डिलीवरी दे, एग्जांपल ईंट का अगर किसी ने ऑर्डर दिया है एक ट्रक का, तो आप आपको इतना काम करना है कि आपको जिस जगह पे वो कस्टमर कहेगा कि मेरी यहाँ पे जो है ना ये काम शुरू है, यहाँ पे आप खाली कर दे, तो सिर्फ आपको वहाँ पे जाके थोड़ी देर खड़ी रहे खड़े रह के, एक डेढ़ घंटा खड़े रह के वो ट्रक खाली कर लेना है और वो मालक से पैसे ले लेना है, जो कस्टमर है आपका उससे पैसे ले लेना है, और जो ड्राइवर है उसको आप जो है ना आपके कमीशन काट के पैसे दे दीजिए, हो गया। बस इतना सा काम है, आसान काम है आपका जो है ना ये बिना लागत वाला काम है। सिर्फ इतना है कि आपको थोड़ी मेहनत करना पड़ेगा, दिल लगन से काम करना पड़ेगा। और तीन हज़ार रुपये रोज़ आप बात कर रहे हैं, अगर हो सके अल्लाह ने चाहा, आपने मेहनत अच्छी की, आपका नाम बढ़ा, तो आप रोज़ाना दस गाड़ियाँ भी लोगों को भेज सकते हैं। आपके कस्टमर रोज़ के दस गाड़ियाँ भी ले सकते हैं। किसी को ईंट की ज़रूरत है, किसी को रेती की ज़रूरत है, किसी की जो है गिट्टी की ज़रूरत है, किसी को कंक्रीट ईंट की ज़रूरत है। तो ये जो है ना बिजनेस बहुत ही अच्छा है। अगर दस गाड़ियाँ समझ लिए एक हज़ार रुपये, तो दस हज़ार रुपये रोज़ होता, महीने के तीस हज़ार रुपये होते हैं। तो ये महीने दस हज़ार रुपये रोज़, सॉरी, तो महीने के तीन लाख रुपये होते हैं। तो जिस तरीके से अगर समझ लीजिए आप ये काम करते हैं तो आपका बहुत फ़ायदा है। सिर्फ इतना है कि आपको कमीशन बेस पे काम करना है। तो उम्मीद है मेरी ये बातें आपको समझ में आ गई होंगी। हम नए नए Business Ideas लाते रहते हैं, नए नए जो है ना बिजनेस के बारे में बताते रहते हैं, मोटिवेशन वीडियोस लाते रहते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिए। मिलते हैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।